किसान भाइयों नमस्कार मैं हूं गोईंद पटेल और मैं आज आपको जो है मीर्च में जो है थ्रिप्स किस तरीके से दिखता है वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ यह जो वराइटी है यह है 151 बोलते हम लोग इस वो प्राइड वराइटी है तो इसमें जो है मैं आज इस तरीके से जो है आप भाचाने आपके मीर्चे के खेट में अपर किसी भी फसल में तो उसके लिए आपको यह पलटना पड़ेगा तो मैं यह पहले पलट लेता हूँ अब उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ इसमें जो है अगर आप ध्यान से देख पा रहे होंगे तो इसमें आपको छोटे छोटे कीट पैदल चलते हुए नजर आ रहे होंगे मोबाइल है ज्यादा जू चलिए फिर भी एक दम नद्दीक लेके मैं आपको दिखाता हूँ इसमें छोटे छोटे जो कीट है वह आपको चलते हुए नजर आ रहे होंगे इसको पूरा होल्ड रखता हूँ तब समझ आएगा अब देख रहे होंगे इसमें पूरा जो है क्लियर समझ में आ रहा हुए आपको कि यह सब थ्रिप्स हैं जो पीले-पीले कलर के छोटे-छोटे जो आपको दीख रहे हैं और यह जो काला-कला आपको जो नजर आ रहा हुए वो उसके मतलब मल है इसके रस को चूसते जाते हैं वहाँ पे वो सब मल किये हुए हैं तो अपना मल जो है यह तियागते रहते हैं तो इस तरीकी से काला-काला जो है उसके मल है और मैं आपको दिखाऊंगा अगर कहीं और पत्ते में दिखेगा तो कि इसमें भी है कुछ इसमें जो आपको यह भूरे टेप्स दिख रहे नहीं यह उसके अंड़े हैं और इसमें भी थ्रिप्स हैं, छोड़े-छोड़े थ्रिप्स भी है, यह आपको जो है दीख रहा होगा, यह सब थ्रिप्स है, तो इस तरीके से आपको पहचानना है, अगर आप देखना पाये तो इस तरीके से पत्ते जो है आपका दिखेंगे, थोड़ा सा खुर्दूरा ट फलों पे तो कोई बिसे ससर आप समझ में नहीं आएगा ये फल के भी तने के विरस को चूसते हैं जिसे फल भी जो है थोड़ा सा कमजोर होता है बढ़ इस तरीके से जो है दिखता है फिलाल उम्मीद है आज की बीडियो में आप पूरी तरीके से समझ गए होंगे तो आज की बीडियो में बस इतना ही धन्यवाद है